हेलो दोस्तों नमश्कार मैं अंजू मिश्रा आपका अपने चैनल हम और आप में स्वागत करती हूं तो यहां देखिए यह है सीक्रेट प्लैनर ऑफ गोलगपपा पार्टी तो यहां पर भागवत कथा हो रही है हमारे और सब यहां पर एकठे हुए हैं और यह जो कुछ लो इन्वाल्व हैं और यह यहां पर गोलगपपे खाते हुए पकड़े गए हैं लेकिन मैंने ही पकड़ा है और इसलिए मैं इनकी वीडियो बना रही हूं तो यह देखिए और यह आए हैं यह मेरे सबसे बड़े जेट जी का बेटा है नन्हे यह हमारे चाचा ससूर जी का प पजामा नहीं मिल रहा है लेकिन ढूंडते हो आपस चलेगा इनका मन तो नहीं था जाने का क्योंकि गोलगपपा पार्टी चल रही है तो यह फिलहाल तो चलेगा है देखते आगे क्या होता है यह है हमारे देवर जी की बेटी मोनू यह हैं हमारे बड़े जेट जी की बना के दे रही है क्यों शर्मा रहे यो खालो बेटा खालो इधर भी देखो और देखिए यह है हमारी देवरानी और जो की इस गुलगप्पे को सबको जो है लगा लगा के दे रही है और सब मजे ले रहे हैं कोई बात नहीं खाओ बच्चो जब पकड़े जाओगे तब पत नहीं देखो यह नन्य फिर से आगए क्योंकि इनका मन तो नीचे नहीं लग रहा है अब यह बताने आएं पजामे का कलर कि किस कलर का है यह सोच रहे हैं कि मुझे एक बार बोला जाए कि आओ बैठो बैठो गुलगपे खाओ लेकिन इनको कोई नहीं बोल पाया देखिए आ गए यह तो कौन कहेगा यह पजामा ढूंड रहे था इनके दादा जी को बताना पड़ेगा कि पजामा ढूंड ने नहीं आये थे यह गुलगपा खा रहे हैं और यह हमारी पंची बिटिया भी खा रही है और यह मैंने भी थोड़ा सा हाथ फैलाया है कि भाई कर रहे हो तो मुझे भी गुलगपे दे ही दो तो यहां पर मैं वीडियो में नहीं कैप्चर हुई हूँ देखिए मेरा गुलगपा कितना टेस्टी लग रहा है तो यहां यह वीडियो बन रहा है और यह कुछ जादा ही शर्मा रही है कि ममा जो है मेरी वीडियो बना रही है मैं आहां खालो बेटा अब भी खाओ तो देखिए यह जो है नन्हे यह पजामा ढूंड़ने के बाद गोलगप्पे खाने में मश्रूफ हैं कि दादा जी को बता दूंगी कि यह पजामा नहीं ढूंड रहे थे हां मोनु को देखिए मिर्ची लग रही है मोनु को और यह लोग चटकारे ले लेके गोलगप्पे खा रहे हैं पंची को मिर्ची लग गई है तो अपनी ममा को दिखारी आ देखो मुझे मिर्ची लग रही है तो इस तरह से इनकी गोलगप्पा पाटी चल रही है और यह गोलगप्पे खाकर और इसके बाद इनके आफ सेशों को कहां चु पड़ेगा वो भी हम देखते हैं तो यह देखिए और यहां का जो गुलगप्य का पानी सा बहुत टेस्टी था बहुत हम लोग अपने हरिद्वार में भी खाते हैं लेकिन इतना टेस्टी ने देखिए यह देखिए यह पूछने खालो अब यहां पर हमारी बड़ी जिठानी जो है मुनीचे है मैंने उन्हें बुलाने के लिए भी भी भेजा है कि वो भी आके खा ले तो यह देखिए यह मेरी बिटिया जो है खाने के बाद अब अब अपना जो है वहां से हट गई है कि कोई यह ना कहें कि मैंने भी खाया था औ और बड़ी शरीफों की तरह उधर जाकी देख रही है, जैसे इन्हें कुछ पता ही नहीं है, और ये दोनों बहने देखिए, मस्ती कर रही है, बहुत अच्छा लग रहा है, और आप यहां से देखे नजारा कितना अच्छा लग रहा है गाउं का, और ये इधर नीचे पंड अभी पिलाल नहीं हो रही है, सुबह और शाम दो टाइम होती है, अभी हो रहा है शाम के चार बजे के आसपस और पांच बजे से कथा शुरू होती है, तो यहां पर अब मेरी बिटिया ने मोबाइल लेके थोड़ा सा इधर गाउं के साइट का, क्योंकि हम लोग बहार हरे कद्दू की सब खाते हैं, और हम लोग यहां आये हैं, तो इसकी सबजी बनाएंगे, और इधर देखिए, यह खेती है, और अब मेरी जिठानी को हमने बलाने के लिए बिजवाया था, तो यह मेरी सबसे बड़ी जिठानी आ गई है, और हमने भी इने इस गिरोह में शा मुझे बुलाया जा रहा है कि एक गुलगपा आप भी वीडियो बनाते समय खाये ताकि यह प्रूफ रहे कि आपने भी खाया है, तो फ्रेंड्स, यहां मैंने भी सामने सामने भी गुलगपा खा लिया है, और यह देखिए, यह सबसे बड़ी जो है गिरोह की मालकिन, जो क बचा हुआ जो पानी है गुलगपे का, वो पूरे कटोरे से ही पी रही है, और इधर जो है हमारी अचना बिटिया जो है, इसके गुलगपे के जो अवशेश बचे हैं, जो भी उसके पैकिट्स वगरा, वो सब लिजा के अब कही ठिकाने लगाने की कोशिश कर रही है, कि क किसी को पता ना चले, देखिए, यह देखिए, यह सारा इसमें एक साथ करके और यह डाल देंगी, तो चलिए फिर डेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाई